Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. आज का video थोड़ा सा अलग होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो एक requested video है। मुझे किसी वीडियो में कमेंट करके प्रांजल जी ने एक रिक्वेस्ट किया था कि एक वीडियो बना दो जिसमें मुझे घर की क्लीनिंग करना है और फेस को रैप करके करना है एक दुपट्टे से। तो उनकी रिक्वेस्ट थी वो, तो मैं पूरी घर की साफ सफाई वाला वीडियो तो नहीं दिखा सकती क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा और इसीलिए मैं सिर्फ ये वाली रूम की ही साफ सफाई करूंगी। आप देख सकते हैं ये बेड से शुरू करूंगी तो वो वाला साफ सफाई करूंगी। और जितनी गर्मी है इधर ना, आप देख सकते हैं मुझे सुबह सुबह कितना पसीना आ रहा है। तो ये सब करने के बाद और वो भी फेस को रैप करके, तो मेरी हालत तो खराब होने वाली है। तो क्लीनिंग वगैरह करने के बाद मैं सीधा जाऊंगी नहाने के लिए। तो इससे पहले, क्लीनिंग करने से पहले मैं ब्रेकफास्ट बना लूंगी, फिर मैं आके क्लीनिंग के काम करूंगी। तो चलिए पहले ब्रेकफास्ट के काम कर लेते हैं।
और यहाँ पे मैं ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ tadka dal. आप देख सकते हैं ये सारे तरह की दाल को मिला के बनाया जाता है। वाइट बीन्स हो, राजमा, चना दाल, ग्रीन मूंग और अरहर दाल, मसूर की दाल छिलके वाली, सारी तरह की दाल, काली दाल, सबको मिला के बनाया जाता है। ऐसे रेडीमेड भी मिल जाता है tadka dal बोल के आप बोलेंगे तो ग्रॉसरी शॉप से मिल जाएगा या फिर शॉपिंग मॉल पे भी मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो सारी तरह की दाल को मिला के आप बना सकते हैं। इसे मैंने रात से भिगो दिया था, अभी सुबह इसको अच्छे से धो के मैं इसे प्रेशर कुक करूँगी। इसके लिए मैंने नमक और हल्दी डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और 2 सीटी आने तक उबालेंगे। और यहाँ पे tadka dal मेरे अच्छे से उबल चुका है, 2 सीटी आ चुका है और प्रेशर रिलीज होने के बाद मैं इसे ढक्कन खोल रही हूँ इसका। और आप देख सकते हैं कितना उबला हुआ है ये, मतलब मैसी सा नहीं हुआ है, बस आप प्रेस करेंगे तो ये अच्छे से टूट जाएगा। बस इतना ही आपको उबालना है। और यहाँ पे मेरे मसाले दाने में ना मसाले ख़त्म हो गए थे तो मैं थोड़ी सी ऐड कर रही हूँ नमक, हल्दी। और यहाँ पे 2 टेबलस्पून तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और तेल गर्म होने के बाद डाल देंगे 1 टीस्पून साबुत जीरा। जीरा क्रैकल होने के बाद ऐड करेंगे चॉप किए हुए प्याज को। यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को चॉप करके लिया है। थोड़ी देर के लिए सौटे करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे, जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए। ये देखिए ये गोल्डन ब्राउन कलर हो चुका है। बस इसी स्टेज पे ही हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी मिक्स एंड अप कर लेंगे प्याज के साथ।
ध्यान रखिएगा ये सारे प्रोसेस आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे करना है। अभी इस स्टेज पे इसको मिलाने के बाद हम ऐड करेंगे चॉप किए हुए टमाटो। ये एक बड़े साइज के टमाटो को मैंने चॉप करके लिया है, इसे भी अच्छे से मिक्सन अप कर लेंगे। और अभी इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे कुछ बेसिक मसाले, जैसे पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। उसी के साथ ही हम डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर और उसी के साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 1 टीस्पून करी मसाला। आप इसकी जगह गरम मसाला या फिर तड़का मसाला भी डाल सकते हैं। सारे मसालों को एक साथ कंबाइन कर लेंगे, मिक्सन अप कर लेंगे। और इसी स्टेज पे ही हम ऐड करेंगे 3 से 4 टेबलस्पून पानी, ताकि सारे मसालों का फ्लेवर एक दूसरे के साथ अच्छे से कंबाइन हो सके। पानी को भी अच्छे से मसालों के साथ मिक्सन अप कर लेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ढक्कन लगा के 1 से 2 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। 2 मिनट बाद ये देखिए कैसे मसाले तेल छोड़ने लगे हैं, साइड से तेल निकल रहा है। जब आपके मसाले ऐसे तेल छोड़ने लगे और मसाले इकट्ठा होने लगे तब आपके मसाले रेडी हो चुके हैं, पक चुके हैं। अभी इस स्टेज पे ही हम tadka dal को यहाँ पे डालेंगे मसालों के साथ। और आपको ध्यान रखना है, आपको tadka dal से पानी अलग कर देना है और वो वाला पानी को आपको फेंकना नहीं है, यहाँ पे ही इस्तेमाल करना है। लेकिन मसालों के साथ आपको पानी नहीं डालना है, सिर्फ tadka dal को ही डालना है। इसे मैं अच्छे से मिक्सन अप कर लूँगी मसालों के साथ। थोड़ी देर के लिए इसे अच्छे से मसालों के साथ मिक्सन अप करने के बाद मैं यहाँ पे जो बचे हुए तड़का जो पानी के साथ था वो यहाँ पे डाल रही हूँ, क्योंकि मैं दाल उबालते वक्त ना बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल किया था। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। अभी इस स्टेज पे आपको कंसिस्टेंसी चेक करके पानी डालना है। मैं वो प्रेशर कुकर को पानी से रिंच करके यहाँ पे डाल दिया है और इस स्टेज पे आप नमक वगैरह भी चेक कर सकते हैं। इसे अच्छे से एक स्टीर देने के बाद इसे ढक्कन लगा के लो टू मीडियम फ्लेम पे 4 से 5 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। और 5 मिनट बाद ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। मुझे मेरी रोटी के लिए कंसिस्टेंसी ठीक लग रहा है, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद ना और भी गाढ़ा हो जाएगा। बस इस स्टेज पे मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और कसूरी मेथी को क्रश करके यहाँ पे ऊपर से हम डाल देंगे। बस इसे हम अभी सर्व करने चलेंगे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। अभी ये गर्म है तो ऐसा दिख रहा है, थोड़ी देर बाद ना ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। बहुत ही डिलीशियस लगता है और हेल्थ वाइज बोलूँ तो बहुत ही अच्छा है हेल्थ के लिए।
और इसे ऊपर से सजा देंगे थोड़ी सी चॉप किए हुए धनिया पत्ता के साथ। एक बार ज़रूर अपने घर पे ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा और मेरा दावा है कि आपके घर पे भी इसे पसंद करेंगे। एक बार ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक और अपने फैमिली मेम्बर्स के फीडबैक मुझे कमेंट करके बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी यह रेसिपी और साथ में मेरे ब्लॉग को ज़रूर शेयर करिएगा। अभी ब्रेकफास्ट का काम मेरा ख़त्म हो चुका है और मैं आ गई हूँ फिर से रूम में साफ़ सफाई करने के लिए। और जैसे कि उनका रिक्वेस्ट था कि मुंह को रैप करके करना है, तो मैं आई हूँ रैप करके अभी क्लीनिंग करूँगी फेस को दुपट्टे से। मुझे इतना अच्छा जो मुंह को बांधना नहीं आता है, तो प्रांजल जी अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो पहले से ही मैं सॉरी बोल दे रही हूँ। तो चलो पहले टाइटली बांध लेते हैं, फिर क्लीनिंग के काम करेंगे। ठीक लग रहा है ना ऐसे ही? उनका रिक्वेस्ट था कि एक दिखना चाहिए, लेकिन मैं नेक ऐसे नहीं दिखा सकते। कहाँ पे डाकू के जैसे दिख रही हूँ मैं। <laughs> तो चलिए साफ सफाई कर लेते हैं।
और जैसे कि आप देख रहे हैं मैं साफ़ सफाई के काम शुरू कर रही हूँ इसी बेड से, क्योंकि सारे कपड़े मैंने धुलने के लिए डाला था और बेडशीट वगैरह भी मैं धो दी थी, वो सब सूख गए थे, मैं उसे फोल्ड कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं कलर, पेंसिल्स और कॉपी, खिलौना सब त्रिशा डाल चुकी है यहाँ पे पूरा फैला के। मैं वो वाला सब साफ़ कर रही हूँ। और ये वाले बेड पे ना कोई सोता नहीं है, तो जैसा कि पापा काम करते हैं यहाँ पे और मैं भी यहाँ पे काम करती हूँ। लैपटॉप का जो एडिटिंग वगैरह के काम होते हैं वो सब काम करती हूँ यहाँ पे। और बेड के साइड पे ना जो थोड़ा सा गैप होता है वहाँ पे धूल जम जाता है, और ऊपर में वो जो जाली वाली होते हैं बेड के पीछे वाले भी जो जाली, मैं वो सब साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि वो वाला ना सब बेड के ऊपर खड़े होके ही साफ़ करना पड़ता है। जब मुझे बेडशीट चेंज करना होता है मैं तभी ये सब साफ़ कर लेती हूँ। और बेड की जो डिज़ाइन है ना वो बीच में जो गैप होता है वहाँ पे भी धूल जम जाता है, तो उसे भी मैं साफ़ कर रही हूँ। और सारे साफ़ सफाई धूल वगैरह साफ़ करने के बाद वो वाला बेडशीट मैं चेंज कर लूँगी और धुले हुए बेडशीट डाल दूँगी यहाँ पे।
आप जो देख रहे हैं video जिस दिन का, उस दिन मैं शाम तक की रूटीन शूट कर चुकी थी, लेकिन एक साथ एक वीडियो में मैं सारा ब्लॉग नहीं डाल सकी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इसका सेकेंड पार्ट ब्लॉग का मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस सेम डे की ब्लॉग के साथ। टिल then bye bye. अपना ख्याल रखना और अपने साथ साथ अपनों का भी ख्याल रखना।